अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, कैसे हैं आप? मैं अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक, फिटफाट, मज़े में, आप सबकी दुआओं के साथ। आप लोग बताइए आप सब कैसे हो? I hope कि आप सब भी ठीक ठाक हो। आज आप मेरे साथ चलें मेरे Hyderabad. मैं आप लोग को आज Hyderabad की सैर करवाती हूँ, अपने पूरे रिश्तेदारों से मिलवाती हूँ। जितना मुझसे हो सका मैंने व्लॉग बनाए आप सबके लिए भी, ताकि आप लोग भी मिले मेरे सब रिश्तेदारों से, मामूओं से, और भी वहाँ पे बहुत लोग मिलेंगे आपको। ज़्यादातर तो आपको मेरे मामू ही मिलेंगे क्योंकि मैं अपने मामू के पास गई थी। माशाल्लाह माशाल्लाह 4 मामू हैं वहाँ पे, तो बस सबके घर गई हूँ वन बाय वन, कैसे कैसे गई हूँ, क्या क्या खाया, क्या क्या हुआ, सब आप लोग देखते जाइए। बस ये मेरा सफ़र जारी था और मैंने सोचा आप लोग के लिए मैं ज़रा बनाऊँ। ये देखिए आपको नज़र आ रही है ये बहुत ही हसीन मंज़र था। सुबह के टाइम मैं गई थी और फिर रात के टाइम I थी, वो सब भी आप देखते रहेंगे। और आप लोग मुझे ज़रूर बताइएगा मेरा व्लॉग कैसा लगता है। वीडियो में सब कुछ देखते रहिएगा और कमेंट करके ज़रूर मुझे गाइड कीजिएगा। जो जो मेरी मिस्टेक्स हों वो भी मुझे बताइएगा और जो चीज़ अच्छी लगे वो भी बताइएगा। और मेरी वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। वीडियो को लाइक किया करें, शेयर किया करें अपने फ्रेंड्स में, अपनी फैमिली में, ताकि और लोग भी मेरे साथ जुड़े रहें। बस अल्हम्दुलिल्लाह मैं आ चुकी थी अपने मामू के घर। सबसे पहले मैं आई थी अपने ज़ाहिद मामू के घर, उनको ही मैं आपको बताऊंगी कौन है। और देखिए माशाल्लाह मेरा आते ही बेटा इतना खुश था। सबसे पहले मैं इन मामू के घर आई थी और यहाँ पे तीतर था तो तीतर से खेलने लग गया था मेरा बेटा और बहुत ही माशाल्लाह से मस्तियाँ कर रहे थे पहुँचते। उसके बाद बस मामी ने फिर हमारे लिए नाश्ता बनाया, बहुत ही मज़ेदार सा नाश्ता ये है। ऑमलेट बनाया था, पराठे बनाए थे और साथ ही साथ ये मैंगो भी आ गए थे, चाय भी आ गई थी और दही भी थी, जो मर्ज़ी आप खाओ कह रहे थे। बस हमने नाश्ता किया। उसके बाद ये बेटे की मेरी मस्तियाँ देखें। हाँ मेरा बेटिया तो माशाल्लाह बहुत खुश था, जिसका मुझे बहुत डर था कि मुझे तंग करेंगे ये, लेकिन इन्होंने मुझे बिल्कुल भी तंग नहीं किया। बहुत ज़्यादा इन्होंने वहाँ मौज मस्ती की, सबको बहुत तंग करा, लेकिन माशाल्लाह माशाल्लाह सबने बहुत ख्याल रखा है इनका। ये बहुत अच्छे से अपने दिन 2 दिन गुजार के आए हैं। मैं फ़र्स्ट टाइम गई थी अकेले इनके साथ और अपने बेटे को लेके, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह इन्होंने मुझे बिल्कुल तंग नहीं किया, बहुत खुश रखा सबने इनको। और देखिए इनकी खुशी का इजहार आप लोग देख रहे हैं कैसे माशाल्लाह माशाल्लाह खुश हैं। और मैं साथ ही साथ आज आप लोग को देती हूँ हैदराबादी biryani की रेसिपी जो मुमानी ने बनाई थी हमारे लिए। बहुत ही मज़ेदार biryani बनी थी, इसका टेस्ट अभी तक मेरे मुंह में है, मैं आपको बता नहीं सकती। इस तरीके से आप बनाइएगा, बहुत अच्छी बनेगी। जिन्होंने नहीं कभी बनाई हैदराबादी स्टाइल में ही ब्राउन प्याज हो गए थे। और झटपट मैं बताऊंगी क्योंकि मैं पूरी रेसिपी तो नहीं ले सकी थी, बस उसके साथ ही ब्राउन प्याज इसमें थोड़े से रुके हुए थे।
और उसमें ये ऐड कर रही थी इलायची। अब मुझसे जो हो सका, ये देखिए गरम मसाला है और ये सब इसमें ऐड हो जाएगा। दालचीनी है, बादियान का फूल है, लौंग है, काली मिर्चें हैं, ये सब इसमें ऐड हो जाएगा और इसकी भुनाई होगी और मज़ेदार बनी थी, सच में मज़ेदार थी बहुत। Thank you so much Mumani, आपने इतनी मज़ेदार हमें biryani खिलाई थी, बीफ biryani. और साथ ही अदरक लहसुन है और ये हरी मिर्ची उन्होंने कूट के इसमें ऐड की थी। ये आप लोग के लिए उन्होंने सब किया था कि मैंने कहा था मैं अपने व्यूवर्स को दिखाऊंगी हैदराबादी biryani, बीफ biryani. ये आप सबके लिए उन्होंने किया था कि अलग अलग तीनों चीज़ों को उन्होंने कूट किया और फ्रेश फ्रेश कूटा था क्योंकि उसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है फ्रेश चीज़ का, आप खुद जानते हो। तो बस इन्होंने फ्रेश फ्रेश चीज़ें काटी थी, बहुत मज़ेदार बनी थी सच में। और बस इतनी गर्मी में कोई किसी के लिए इतना अच्छा बनाता है। और ये देखिए क्या था, ये अपने बादियान के फूल थे, आलू बुखारा थे, इन्होंने पानी में ऐड करके रखा हुआ था, ये दोनों का फिर इन्होंने इसमें ऐड कर दिया। इतनी गर्मी में आपके लिए कोई बनाता है तो सच में उसको तो सलूट है। और बहुत ज़्यादा गर्मी थी, मैं खुद इस वक्त जब शूट कर रही थी मुझे पता चल रहा था बहुत ज़्यादा गर्मी थी, तो इसलिए उनका thank you तो बनता है इतनी मज़ेदार biryani खिलाने के लिए और इतना सारा हमारा ख्याल रखने के लिए। तो बस ये देखिए भुनाई होती जा रही है साथ साथ और आपसे बातें भी हो रही हैं और इसी तरह हम बातें कर भी रहे थे और biryani भी हमारी बनती जा रही थी। अभी टमाटर ऐड हो गए हैं इसमें और इसके साथ जैसे ही थोड़े से सॉफ्ट होंगे तो फिर इसमें मसाला ऐड हो जाएगा। और ये मैंने भी सीखी है, मैं इसी तरीके से बना के ज़रूर ट्राई करूँगी क्योंकि मुझे भी पर्सनली बहुत अच्छी लगी थी। और ये देखिए बीफ है, ये बॉयल हुआ हुआ था तो ये सारा इसमें हड्डी वाला था और इसमें ऐड हो गया। अब इसकी थोड़ी सी भुनाई होगी क्योंकि ये छोटे छोटे क्लिप थे मैंने आप लोग के लिए थे, जो बनाता रहता है वो ज़रूर इसको जज कर लेगा। और ये सेला चावल का बना रही थी, सेला चावल इन्होंने धो के रख लिए थे और साथ ही इसमें पुदीना डाला था और इसका जो स्टॉक था यखनी वो भी इसमें ऐड कर दी थी, मसाले भी ऐड हो गए थे और साथ ही साथ ये देखिए इसमें राइस ऐड हो रहे हैं। बहुत मज़ेदार बनी थी सच में। अब ये मेरी कज़न इसमें ऐड कर रही थी, पहले मुमानी थी, बस उनकी कॉल आ गई थी तो कज़न ने ऐड कर दिए, मेहंदी वाले हाथ आ गए तो इसलिए मैंने आपको बता दिया। तो बस साथ ही साथ ये देखिए इसमें हरी मिर्चें ऐड हो रही हैं कि और चटपटी सी बने, मज़ेदार सी बने ताकि सबको पसंद आए। और ये देखिए झटपट से ये आप लोग को लग रहा है, लेकिन ये गर्मी में बहुत मुश्किल से बन रही थी। इसमें पुदीना भी ऐड हो गया है और हरी मिर्चें भी ऐड हो गई हैं। अब इसके बॉयल आने का इंतज़ार है। और सबसे यूनिक चीज़ जो इसने इन्होंने ऐड की थी, इसमें इन्होंने गर्म पानी ऐड किया था, उससे बॉयल बहुत जल्दी आता है और चावल बिल्कुल नहीं बैठते। तो ये देखिए दम आ गया था, ये देखिए अब ये दम पे जा रहे हैं, डन डनाडन हो गई है ये दम पे अब लगा दिया है इसको। तो उसके बाद का जो मैं आपको दिखाऊंगी कि इसकी क्या लुक आई है वो ये देखिए आप, कितनी मज़ेदार सी लुक आई थी। ये देखिए कितनी गर्मा गर्म यमी। मैं अब वॉइस ओवर करी, मेरा दोबारा से दिल चाह रहा है खाने को, बहुत मज़े की बनी थी।
और ये मेरे हस्बैंड की फरमाइश पे बनी थी क्योंकि मेरे हस्बैंड को उनके हाथ का पुलाव, ये biryani बहुत पसंद है। बस देखिए दस्तरखान लग गया था, साथ ही साथ ही सब कुछ रखा जा रहा था। और ये हो रहा था वेटिंग, ये वेट कर रहे थे बाप बेटे दोनों, ये कब खाना आएगा, कब खाएंगे हम। तो बस माशाल्लाह माशाल्लाह सब तैयार हो गए थे। और ये थे बिहारी कबाब, ऊँट के गोश्त के थे बिहारी कबाब। ये शामी कबाब बनाए थे मुमानी ने साथ, और रायता था, सैलेड था, बहुत मज़ेदार। ये दोपहर का हमारा लंच हो रहा था, सुबह का नाश्ता आपको दिखाया था, ये दोपहर का लंच हो रहा है। ये देखिए इसकी लुक, फाइनल लुक देखिए, ये मज़ेदार सी, ये देखिए माशाल्लाह माशाल्लाह दस्तरखान सज गया है। अल्लाह पाक सबके दस्तरखान ऐसी सजाए रखे। अब आ गई थी मैं शाम में अपने दूसरे मामू के घर। ये आरिफ मामू हैं और ये इनका घर है, क्योंकि मेरे मामू सब अलग अलग रहते हैं, 3 मामू एक जगह रहते हैं, एक मामू अलग रहते हैं। तो बस ये मैं दूसरे जगह आ गई थी, इस्लामाबाद इस एरिया का नाम है। जो Hyderabad की मेरी फ्रेंड्स हैं वो देख रही होंगी तो उनको ज़रूर पता चल जाएगा। और ये गर्मा गर्म चाय पी थी। ये मैं आ गई थी फिर अपने थर्ड मामू के घर। ये उनका घर है, ये राशिद मामू का घर है। ये देखिए, ये मेरा बेटा माशाल्लाह सब बच्चों के साथ बहुत इंजॉय कर रहा था। मुझे इसी की बहुत टेंशन थी, गर्मी तो बहुत थी, लेकिन सबके घर कोई ना कोई इंतज़ाम था, तो इसलिए बिल्कुल हमें फ़ील नहीं हुई। और सब ने माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत ख्याल रखा है हमारा। फ़र्स्ट टाइम हम लोग दोनों गए थे मियाँ बीवी अपने समझे शादी के बाद अकेले, लेकिन माशाल्लाह सब ने बहुत ख्याल रखा हम तीनों का। हमें बिल्कुल भी एहसास नहीं होने दिया कि अम्मी अब्बू साथ नहीं आए, तो हमें माशाल्लाह सब ने बहुत ज़्यादा साथ दिया, हमारा कोऑपरेट किया हम सबके साथ। ख़ास तौर पर मेरे बेटे ने किसी को तंग नहीं किया, तो भाई इसलिए मैं खुश थी, ये भी खुश थे। ये देखिए माशाल्लाह माशाल्लाह बच्चों के साथ खेल रहे हैं। तो मुझे इन्हीं की ज़्यादा टेंशन थी, गर्मी की भी थी और इनकी थी, लेकिन दोनों चीज़ों ने मुझे बिल्कुल तंग नहीं किया। सब ने हमारा बहुत ख्याल रखा, सबका बहुत thank you. जो जो मेरी वीडियो देखे उस सब का thank you. ये हमारी जो राशिद मामू का घर है, ये वहाँ पे मेरे समोसे my favourite, ये भी सब जानते हैं समोसे तो मेरे फेवरेट है ऑल टाइम। तो ये बस देखिए मेरे बेटे की मस्तियाँ। और पहले हमने चाय के साथ हमने समोसे खाए थे, फिर मैं आपको दिखाऊंगी अपना रात का डिनर। लंच मैं आपको दिखा चुकी थी, अब डिनर दिखाऊंगी मैंने डिनर में क्या खाया। 2 दिन स्टे किया था मैंने, उन 2 दिनों में क्या क्या खाया वो सब आपसे शेयर कर रही हूँ। और बीच में कुछ चीज़ें स्किप भी हो गई क्योंकि हर वक्त वीडियो बनाने का दिल नहीं करता। कुछ मैंने आप लोगों के लिए बनाई है क्योंकि कुछ टाइम हमें अपनी फैमिली को भी देना पड़ता है। जब हम किसी के पास आते हैं तो उनके पास भी बैठना होता है, बातें करनी होती हैं। तो बस मैंने कुछ कुछ क्लिप आप लोगों के लिए बनाए थे। ये देखिए अब आ गई थी मैं अपने फोर्थ मामू घर, इनका टॉप पे था सबसे, तो अंदर वीडियो नहीं बना पाई, मैंने आपको बताया था। बस इसी तरह से कुछ कुछ क्लिप ले लिया। उसके बाद मैं आ गई थी अपने फिर उन्हीं मामू के घर। तो रात का मेरा डिनर था इनके यहाँ, और ये बनी थी मज़ेदार सी निहारी। ये भी ऊँट के गोश्त की निहारी थी, बहुत ज़्यादा मज़ेदार बनाई थी मामी, thank you so much आपका भी। फिर आ गए थे हम वापसी अपने ही जहाँ हमने स्टे करना था रात को, तो बस हम वापसी यहीं आ गए थे फर्स्ट मामू के पास।
तो बस ये देखिए फिर नेक्स्ट डे की मॉर्निंग है और ये हलवा पूड़ी का नाश्ता हमें करवाया गया मुमानी ने और मामू ने, और साथ ही साथ ये देखिए सब खा रहे हैं माशाल्लाह माशाल्लाह, दस्तरखान सज गया था। और ये था दुल्हन पराठा, बहुत ही मज़ेदार है दुल्हन पराठा, स्पेशली हम लोग के लिए आया था ये और हम लोगों ने खाया भी, बहुत मज़े का था ये भी। ये सेकंड टाइम मैंने खाया दुल्हन पराठा, बहुत मज़े का। जो हैदराबादी मेरी टीचर्स हैं, फ्रेंड्स हैं, वो सब जानते होंगी इस दुल्हन पराठे को। जो हैदराबादी मुझे देख रहे हैं वो सब जानते हैं दुल्हन पराठा वहाँ का फ़ेमस है। और माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत मज़ेदार था सब कुछ, बहुत मज़ा आया, बहुत इंजॉय किया मैंने इन सब के साथ। बिल्कुल नहीं लगा कि मैं किसी गैरों में थी, ऐसा ही लगा मुझे अपनों में गई थी और सब ने मुझे माशाल्लाह बहुत साथ दिया मेरा। और ये था फिर मेरा दोपहर का लंच इन मामू के घर, ये है राशिद मामू, ये दोपहर का मेरा लंच था इनके साथ। इन्होंने बनाए थे बहुत ही मज़ेदार से कोफ्ते और माशाल्लाह बहुत मज़े का बना था। मुमानी आपको भी thank you so much, आप सब ने इतना अच्छा अच्छा खाना मुझे खिलाया और बहुत मज़ा आया मुझे। साथ आम तो बस आप पूछे मत, मैंगो तो मैंने बहुत खाए, दिन रात सुबह शाम मैंगो तो मैंने बहुत खाए, सच में बहुत मज़ा आया। सब मामू ने बहुत ख्याल रखा, thank you so much आप सब मामूओं का। और फिर ये आ गई थी मैं अपने, क्या कहूँ आपसे, ये भी हमारे रिश्तेदार ही हैं, इन बस ये भी समझो हमारे रिश्तेदार हैं, उनके बच्चे हैं। ये खाला जान से मिलने आई थी तो ये वहीं पे थे, तो बस उनसे मिलने आई थी। और यहाँ पे मैं आपको दिखा रही हूँ माशाल्लाह मेरा बेटा यहाँ भी खुश था, ये हमारा ही रिश्तेदारों का घर है एक। तो बस ये देखिए यहाँ पे मैं आ गई थी, सबसे मिल के गई थी मैं, कुछ देर के लिए आए, सबके पास थोड़ी थोड़ी देर बैठना चाहिए, मिलना चाहिए, सब खुश हो जाते हैं। और साथ ही साथ आप लोग भी देखें, आप लोग भी खुश हो जाएंगे, मेरे सब रिश्तेदार से आप भी मिल लोगे इस तरह। और फिर मुझे बताइएगा मेरी वीडियो आपको कैसी लगती है, क्या होता है। ये देखिए ये फिर मैं छत पे आ गई थी, यहाँ बच्चे खेल रहे थे, बच्चे कहते मिस हमें, ओ सॉरी, या हमें भी वीडियो में। ये है मेरे जाहिद मामू जिनके घर मैंने स्टे किया था, सबसे पहले इन्हीं के घर आई थी। बस आज का सफ़र मेरा यहीं तक था, आपको बहुत कुछ शेयर किया, मुझे ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, मुझे दुआओं में याद रखिएगा। और thank you so much आप सबका, मामू मामी मुमानी सबका thank you so much again कि आप सब ने मुझे बहुत इज़्ज़त दी, बहुत खुश रखा और बहुत मज़ेदार खाने खिलाया। अल्लाह हाफिज़।